Assalamualaikum welcome to student tube आज के इस lecture में हम बात करेंगे कि what is financial accounting कि financial accounting है क्या तो financial accounting is a specialized branch of accounting यानि कि financial accounting जो है वो accounting की एक branch है ठीक है financial accounting accounting की एक branch है और it is the maintenance of all daily records of all financial transaction तो यहाँ पर transaction से मुराद क्या है ट्रांजिक्शन से मुराद है कि जब भी एक से दो अफराद आपस में लेन देन करते हैं तो उससे transaction होती है for example कि आप किसी से merchandise खरीदे हैं merchandise क्या होती है merchandise वो माल होता है वो चीज होती है जिसका आप business करते है for example आप toys का business करते हैं तो आपने किसी से toys खरीदे और बदले में आपने उसे cash दिया तो यह जो कहलाएगी यह transaction कहलाती है ठीक है आपने उससे merchandise खरीदी बदले में आपने उसे cash दिया ठीक है तो ये एक transaction create हुई जिसमें आपके पर merchandise आ रही है और cash जा रहा है ठीक है तो ये कहलाती है transaction तो financial accounting में यही होता है कि दिन भर की जो भी इस तरह की transactions होती है कि कहां पर cash गया कहां से cash आया कौन से expenses हुए कहां से मुनाफ़ हुआ तो ये सारी जो चीजें है वो financial accounting में record की जाती है तो financial accounting क्या होता है financial accounting accounting की एक किसम है और इसमें दिन भर के रोज मरा के जो भी transactions होती है वो record की जाती है बहुत ही ज़ादा simple है अब अगला सवाल यह आता है कि why is financial accounting needed कि हमें financial accounting की जरुरत क्यूं है तो अगर हम देखें तो आप अपने आज़ पास एर्द केट के जितने भी अगर छोटे बिजनेसे यानि के दुकाने भी देखें तो वो भी अपने हिसाब से financial accounting कर रहे होते हैं उन्होंने किसी professional को हायर नहीं किया होता बट उनके पास एक book होती है जहां पर वो हिसाब किताब रखते हैं इस बात का ठीक है अगर आपके करीब में कोई दुकान है और वो उधार पे चीज़ें देती है तो उसके पास एक book होती है जिसमें वो record करती है कि उसने किस किस को उधार पे चीज़ें दी है उसने किस किस से पैसे लेने है और क्या क्या उसने जो समान आया है लाइक अगर कोई bakery है तो उसने इस चीज़ का हिसाब रखा वा होता है कि जो जो समान आया है जो जो समान लेना है जिस जिसने उधार लिया है उसने वो अपने हिसाब से और प्रोफेशनल तरीके से रिकॉर्ड रखा हुआ होता है तो हर कोई financial accounting यूज कर रहा होता है बर जो professional लेवल पर accounting होती है वो थोड़ी different होती है तो यहाँ पर why is financial accounting needed to know the performance of the business specifically financial accounting हम इसले यूज करते हैं कि हम देखना चाते हैं कि जो हमारा business है वो जा किस तरह से रहा है अगर हम यह record ही नहीं करेंगे कि कहां पैसा गया कहां से आया तो हमें कैसे पता चलेगा कि हमारा जो business है वो मुनाफ़े में जा रहा है या नुकसान में जा रहा है तो जब हम इन तमाम चीजों का हिसाब रखते हैं कि हमारा पैसा कहां पे गया कहां से आया कहां से लेना है कहां पे देना है तो इन चीजों से हमें पता चलता है कि हमारे जो बिजनिस की कंडिशन है वो क्या है कि हम मुनाफ़ कमा रहे हैं या फिर हम नुक्सान उठा रहे हैं तो financial accounting बहुत ज़्यादा जरूरी होता है क्योंकि जब हम कोई business करते हैं तो हमारा aim यही होता है हमारा मकसद यही होता है कि हम उसे मुनाफ़ कमा है तो financial accounting हमें उसमें help करती है कि हम जान सकें कि हमारा business मुनाफ़ कमा रहा है या नहीं अगर मुनाफ़ कमा रहा है तो अच्छी बात है उसे और improve किया जाता है और अगर नुक्सान कमा रहा है तो इसकी जरीए यह देखा जाता है कि हम किस तरहां से अपने नुकसान को कम करके इसे मुनाफिक की तरफ लेके जा सकते हैं तो ये था हमारा आज का छोटा सा लेक्चर जिसमें हमने ये बात की कि कि फैनेंशल अकाउंटिंग क्या होती है और इसकी जरुरत क्यों है उमीद करती हूँ आपको अच्छे समझ आया होगा मज़ीद लेक्चर्स के लिए मेरे चैनल को कर दें सबस्क्राइब और साथ ही अपने क्लासमेर्ट्स और फ्रेंट्स से शेयर भी जरूर करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अल्ला हाफिज